आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ही ब्रेड से बनने वाली दो अलग अलग recipes. जब आपके पास टाइम बहुत कम हो और आपको फटाफट से कुछ नाश्ता बनाना है तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। आज के ये दोनों ही नाश्ते हम बहुत ही कम टाइम में और बहुत आसानी से बनाकर तैयार करेंगे। और बच्चों को तो ये इतना पसंद आने वाला है कि रोज़ रोज़ आपसे यही बनवा कर खाना पसंद करेंगे। तो चलिए आज के इन दोनों नाश्तों को बनाना हम शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में। सबसे पहले हम ब्रेड के किनारों को अलग करेंगे। इसके लिए हम पहले एक ब्रेड लेंगे और इस तरीके से इसके किनारों को कट करेंगे। हम एक ब्रेड से दो रेसिपी बनाने वाले हैं, इसलिए हम काटते समय ये ध्यान रखेंगे कि इसका पूरा किनारा हमें नहीं काटना है। इस तरीके से हमें चारों तरफ से इसके किनारों को अलग करना है। इस तरीके से इसके चारों तरफ किनारों को अलग करने के बाद हम इसका बीच का पार्ट अलग निकाल लेंगे। एक रेसिपी हम इस बीच वाले पार्ट से बनाएंगे और एक रेसिपी हम इसके किनारों से बनाएंगे, इसलिए हमें किनारों को कुछ इस तरीके से ही कट करना है। अब इसी तरीके से हम दूसरे ब्रेड के किनारों को भी चारों तरफ से अलग कर लेंगे। इसी तरीके से बाकी के सभी ब्रेड्स को कट करके अलग-अलग रख लेंगे। अब यहाँ पर हम लेंगे एक छोटे साइज की बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज और एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ टमाटर। चार से पाँच हरी मिर्च को बारीक काट कर ले लेंगे। अब स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे। अब दो छोटे चम्मच के करीब हम इसमें रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे। इसे आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम दो चम्मच के करीब मेयोनीज डालेंगे और तीन चम्मच के करीब हम इसमें टमाटो केचप डालेंगे। अब इन सबको आपस में अच्छे से मिला लेंगे। तो ये लीजिए, ये हमारी पहली रेसिपी के लिए तैयारी हो चुकी है। अब यहाँ पर हम जो ब्रेड का बीच वाला पार्ट हमने कट करके निकाला था उसे लेंगे, उससे हम एक यम्मी सा सैंडविच तैयार करेंगे। अब इस ब्रेड के ऊपर जो हमने अभी फिलिंग तैयार की थी उसे लेकर पूरे ब्रेड पर अच्छे से फैला देंगे। इस सैंडविच को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम इसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ ग्रेट करेंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपको चीज़ पसंद है तो ही आप इसमें डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। थोड़ा सा इसके ऊपर ऑरिगेनो डालेंगे। अब इसके ऊपर हम ब्रेड की दूसरी स्लाइस से कवर कर देंगे। अब सैंडविच को सेकने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन रखा है, आप इसकी जगह तवे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब गैस की फ्लेम को लो करके पैन पे थोड़ा सा घी लगा देंगे और जो सैंडविच हमने तैयार किया था उसे इसके ऊपर रख देंगे। अब इसकी दूसरी साइड पर भी हम थोड़ा सा घी लगा देंगे। अब इसको ढककर हम तब तक सेकेंगे जब तक ये नीचे से अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। ढकने की वजह से इसके अंदर भाप बनेगी, जिससे कि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगी।
अब यहाँ पर ये एक साइड से अच्छे से सिक चुका है तो अब हम इसे पलट देंगे। पलटकर भी हम इसे दूसरी साइड से अच्छे से सेकेंगे। अब फिर से इसे ढककर ही सेकेंगे। अब यहाँ पर हम इसे चेक करेंगे और ये देखिए, ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक चुका है। तो हम सैंडविच को बाहर निकाल लेंगे और पैन पे फिर से हल्का सा ऑयल लगाकर दूसरा सैंडविच भी इसी तरीके से हम सेक लेंगे। और ये देखिए, ये भी एक साइड से सिक चुका है तो इसे भी हम पलट कर दूसरी साइड से सेक लेंगे। इसी तरीके से हम बाकी के सभी सैंडविच सेक कर तैयार कर लेंगे। ये लीजिए, यहाँ पर हमारा यम्मी सा सैंडविच बनकर तैयार है तो अब इसे हम कट कर लेंगे। और ये देखिए, ये कितना टेस्टी लग रहा है। तो इस सैंडविच की रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। अब ब्रेड से बनने वाली एक रेसिपी तो आपने देख ली, अब इसके जो किनारे बचे हैं उससे हम जो दूसरी रेसिपी तैयार करेंगे तो चलिए उसे बनाना भी हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमें सबसे पहले थोड़ा सा बटर चाहिए। बटर बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए। मैंने इसके अंदर सात से आठ लहसुन की कली को ग्रेट करके डाला है। आप उसे कट करके भी डाल सकते हैं। वो वीडियो मुझसे गलती से डिलीट हो गई। तो आप यहाँ पर सात से आठ लहसुन को ग्रेट करके या बारीक कट करके डाल सकते हैं या फिर उसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो छोटे चम्मच के करीब ऑरिगेनो। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ब्रेड के जो किनारे बचे हैं उससे हम मार्केट जैसा गार्लिक ब्रेड बनाने वाले हैं और इसे खाकर बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि इसे हमने सिर्फ ब्रेड के किनारों से बनाकर तैयार किया है। तो लीजिए, हमारा बटर एकदम तैयार है। अब यहाँ पर हम लेंगे जो ब्रेड के किनारों को हमने अलग करके रखा था, उसे इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। पहले हम एक साइड से फोल्ड करेंगे, फिर हम दूसरी साइड से करेंगे। इसके बाद हम इन चारों को एक साथ मिला देंगे। इसके बाद हमें इसे एक टूथपिक की सहायता से जोड़ना है। तो एक टूथपिक लेंगे और इस तरीके से इसके अंदर डालेंगे कि ये आपस में एक साथ जुड़े रहें। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से टूथपिक को इसके अंदर डालना है। इसी तरीके से हम दूसरा पीस भी तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, दूसरा पीस भी हमारा तैयार है। यहाँ पर हमने ब्रेड के किनारों से चार पीस बनाकर तैयार किए हैं। अब इसके ऊपर जो बटर हमने तैयार किया है उसे अच्छे से लगा देंगे। अभी के लिए हम इसकी एक साइड पर ही बटर को लगाएंगे और इसी तरीके से हम एक के बाद एक सभी पीसेस पर बटर को अच्छे से लगा देंगे। और यहाँ पर चारों पीस तैयार हैं। आप इन्हें बेक भी कर सकते हैं, लेकिन आज हम इन्हें एक तवे पर सेकेंगे।
तो इसके लिए गैस पर एक तवा रखेंगे, उसे गरम करेंगे और जिस साइड से हमने बटर लगाया है उस साइड को नीचे करके हम इस पे एक एक करके सभी पीसेस को रख देंगे। अब इसके ऊपर वाले हिस्से पर भी हम बटर को अच्छे से लगा देंगे। आप चाहो तो इसे सेकने की जगह बेक भी कर सकते हैं, लेकिन तवे पर सेकने से भी ये उतने ही क्रिस्पी बनेंगे। अब हमने सभी पीसेस पर ऊपर भी अच्छे से बटर को लगा दिया है। अब हम इसे लो फ्लेम पर तब तक सेकेंगे जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए। अब हम इसे चेक करते हैं और ये देखिए, ये एक साइड से अच्छे से सिक चुका है। तो अब हम इस तरीके से इसे पलटकर दूसरी साइड से भी अच्छे से सेकेंगे और यहाँ पर ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक चुका है। तो गैस को बंद करेंगे और इन सभी पीसेस को एक एक करके बाहर निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पर दो से तीन चम्मच टमाटो केचप डालेंगे और एक चम्मच भरकर हम इसमें मेयोनीज़ डालेंगे। मेयोनीज़ आप अपने पसंद के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए, गार्लिक नान के साथ खाने के लिए डिप एकदम तैयार है। अब जो गार्लिक ब्रेड हमने तैयार की थी, उसमें जो हमने टूथपिक लगाई थी, उसे हम इस तरीके से घुमाते हुए बाहर निकाल लेंगे और ये काफ़ी आसानी से बाहर निकल जाती है। बस इसे निकालते टाइम हल्का सा इस तरीके से घुमा दें जिससे कि ये आसानी से बाहर निकल जाए। और ये लीजिए, ब्रेड के किनारों से बने हुए गार्लिक ब्रेड एकदम तैयार है। जिन जिन को गार्लिक ब्रेड खाना पसंद है वो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आज की ये दोनों रेसिपी आपको कैसी लगी। और इसी के साथ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.